Hello my dear students, I hope कि आपकी स्टडीज बहुत अच्छे से चल रही होगी। स्टूडेंट्स, जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि NEET exam में जाने से पहले आपके पूरे बायो का तीन बार रिवीजन हो जाना चाहिए। तो ये रिवीजन करना इतना आसान भी नहीं है, इसीलिए हम लेके आए हैं Rapid Revision Course. और इस Rapid Revision Course में आपके पूरे एनसीईआरटी के टॉपिक कवर होंगे। और इसी के साथ साथ मैं हमेशा ये भी कहती हूँ कि क्वेश्चन प्रैक्टिस भी ज़रूरी है, तो हम Rapid Revision भी करेंगे और उसके साथ साथ रिवीजन के बाद में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करेंगे। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है और ये आपकी रैंक को बूस्ट भी करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम सेल बायो से स्टार्ट करेंगे और हमेशा मैं जब भी स्टार्ट करती हूँ तो सेल बायो से ही स्टार्ट करती हूँ। सेल बायो आपके बहुत बेसिक चैप्टर है और इसी से ही आपको स्टार्ट करना चाहिए, because cell bio से कनेक्टिविटी आती है पूरे चैप्टर की। और इसके वेटेज की बात की जाए तो इसका वेटेज भी ज़्यादा है। देखिए, इस साल 2021 का जब क्वेश्चन पेपर आया था तो उसमें भी 10 से 12 क्वेश्चंस थे आपके, अ, ओनली सेल बायो से। तो अभी इसके क्वेश्चंस आने की जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चंस आते हैं इस चैप्टर से। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और वेटेज की बात की जाए तो मिनिमम 8 क्वेश्चंस तो पूछे ही जाते हैं और फिर मैक्सिमम यहाँ पे 10 टू 12 क्वेश्चंस तक पूछे जा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेल बायो को। तो यहाँ पर हम सेल Biology स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले सेल की क्या डेफिनेशन होती है, सेल की परिभाषा क्या होती है। तो आप छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि कोशिका क्या है। कोशिका हमारे जीवन की और हमारे शरीर की मूलभूत इकाई है। जिस प्रकार से एक बिल्डिंग ईंटों से मिलके बनी है, उसी प्रकार से हमारा शरीर कोशिका से मिलके बना है। और कोशिका संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। तो कोशिका की ये परिभाषा है। कई बार एग्जामिनर इस तरह से भी पूछ लिया जाता है, एग्जाम, एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है कि कोशिका को संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्यों कहा जाता है। ये भी हमें पता होना चाहिए कि ये संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्यों है। वो इसलिए भी है, एक तो हमारा पूरा शरीर किससे मिलके बना हुआ है, हमारे पूरे शरीर की जो इकाई है वो कोशिका, कोशिका एक इकाई है, उसी से मिलकर पूरा शरीर बना हुआ है। और इसी के साथ साथ कोशिकाएं जो कार्य करती हैं उन्हीं के अनुसार उनकी संरचना भी होती है। जैसे कि आप जानते हैं, अगर मैं तंत्रिका कोशिका की बात करूं तो वो कैसी है, शाखित है। तो उसका कार्य क्या होता है, सूचनाओं को ग्रहण करना और सूचनाओं को लेके जाना, सूचनाओं का प्रसार करना। ठीक उसी तरह से मैं घनाकार कोशिकाओं की बात करूं, मैं क्यूबाइडल, कॉल्यूमनार, इन कोशिकाओं की बात करूं तो क्यूबाइडल सेल क्यूब जैसी क्यों है, ठीक है। और स्तंभाकार कोशिकाएं जिन्हें हम कॉल्यूमनार सेल्स कहते हैं, तो वो स्तंभाकार क्यों है? क्योंकि ज्यादा से ज्यादा अवशोषण हो। तो कोशिकाओं की जैसी संरचना है वैसा ही उनका फंक्शन है। हम ये भी कह सकते हैं कि जैसा उनका फंक्शन है वैसी उनकी संरचना हो गई है। तो कोशिका हमारे जीवन की, हमारे शरीर की मूलभूत और आधारभूत इकाई है। और यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि कोशिका क्या है, जीवन की इकाई है। फिर इसके बाद में सबसे पहले कोशिका के बारे में बताने वाले वैज्ञानिक थे रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने जिस कोशिका के बारे में बताया था वो एक मृत कोशिका थी और रॉबर्ट हुक ने कोशिका भित्ति के बारे में बताया था। दरअसल उन्होंने ये कहा था कि उन्होंने यहाँ पर एम्प्टी कंपार्टमेंटल स्ट्रक्चर देखे हैं। उन्होंने ये कहा था, जो रॉबर्ट हुक थे, यहाँ पे रॉबर्ट हुक के बारे में नहीं बताया है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि रॉबर्ट हुक ने ये बताया था सेल के बारे में कि सेल क्या है, एम्प्टी, एम्प्टी कंपार्टमेंटल स्ट्रक्चर है, एम्प्टी कंपार्टमेंट, एम्प्टी कंपार्टमेंट। और हिंदी में अगर कहें तो रिक्त कोष्ठक है। रिक्त कोष्ठक का मतलब अगर रिक्त कोष्ठक है तो फिर वो कोशिका जीवित तो नहीं हुई। रिक्त कोष्ठक है तो मतलब उस कोशिका के अंदर कुछ नहीं है। और उन्होंने इस प्रकार की हेक्सागोनल स्ट्रक्चर के बारे में बताया था, षटकोणीय संरचना के बारे में बताया था और बताया था कि ये रिक्त है, रिक्त है तो इसका मतलब इसके अंदर कोशिका द्रव्य भी नहीं है। और उन्होंने यहाँ पर कोशिका भित्ति को देखा था, कोशिका भित्ति को देखा था। तो रॉबर्ट हुक ने यहाँ डेड सेल के बारे में बताया, ना कि लिविंग सेल के बारे में। हाँ, लेकिन सबसे पहले कोशिका के बारे में बताने वाले वैज्ञानिक कौन से थे? रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने यह भी बताया है कि उन्होंने यहाँ पर जो सेल देखी है उस सेल को सेलुला कहा है। और फिर सेलुला का मतलब क्या है? सेलुला एक ग्रीक शब्द है और सेलुला को बाद में जाके कर दिया गया सेल, और सेल एक इंग्लिश शब्द है। इसका मतलब होता है कंपार्टमेंट। इसका मतलब क्या है? कंपार्टमेंट। तो ये था रॉबर्ट हुक के बारे में। अब इसके बाद में हम बात करेंगे एंटोनी वॉन ल्यूनवेनहोक के बारे में। रॉबर्ट हुक के बाद में आने वाले वैज्ञानिक थे एंटोनी वॉन ल्यूनवेनहोक, जिन्होंने जीवित कोशिका के बारे में बताया। एंटोनी वॉन ल्यूनवेनहोक ने बहुत सारे सैंपल्स की स्टडी की। इन्होंने बैक्टीरिया के बारे में बताया, इन्होंने आरबीसी को स्टडी किया, इन्होंने प्रोटोजोआ कोशिकाओं को स्टडी किया। तो इस प्रकार से इन्होंने जीवित कोशिकाओं के बारे में बताने वाले जो पहले वैज्ञानिक थे वो थे एंटोनी वॉन ल्यूनवेनहोक। और इन्होंने कोशिका को खुद के द्वारा निर्मित माइक्रोस्कोप के द्वारा इन्होंने देखा, जो कोशिका थी उस कोशिका को खुद के द्वारा निर्मित निर्मित माइक्रोस्कोप के द्वारा उन्होंने उस कोशिका को देखा। तो ये था एंटोनी वॉन ल्यूनवेनहोक के बारे में। अब इसके बाद हम कोशिका के आधार पर जीवों का वर्गीकरण भी करते हैं। एक कोशिकीय जीव भी होते हैं, बहुकोशिकीय जीव भी होते हैं।
तो यहाँ पे एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीव की बात करें तो एक कोशिकीय जीव जिनका शरीर एक कोशिका से मिलकर बना है, बहुकोशिकीय जिनका शरीर एक से अधिक कोशिकाओं से मिलकर बना है। एक कोशिकीय जीव सक्षम है यह स्वतंत्र अस्तित्व यापन करने में और जीवन के सभी आवश्यक कार्य करने में। तो बेसिकली एक कोशिका के लिए हम कोशिका किसे मानेंगे? अगर आपको वायरस के लिए पूछा जाए क्या वायरस एक कोशिका है, तो वायरस बिल्कुल एक कोशिका नहीं है। वायरस ना तो स्वतंत्र अस्तित्व यापन कर सकता है और ना ही जीवन के सभी आवश्यक कार्य कर सकता है। वायरस किसी और के ऊपर निर्भर है। वायरस को एक अपने पूरे कार्य करने के लिए किसी और जीवित कोशिका की आवश्यकता होती है, लेकिन कोशिका वही है, कोशिका हम उसे ही मानेंगे जो कि स्वतंत्र अस्तित्व यापन कर सकती है और अपने जीवन जीने के लिए सारे आवश्यक कार्य वो खुद कर सकती है, तो उसे ही हम क्या कहेंगे, कोशिका कहेंगे। तो ये आपके एनसीईआरटी के पॉइंट है, आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। एनसीईआरटी ने ये दो पॉइंट लिखे हैं। क्या लिखे हैं? कोशिका हम किसे कहेंगे, किसे कोशिका मानेंगे? तो कोशिका हम उसे ही मानेंगे जो कि स्वतंत्र अस्तित्व यापन कर सकता है, ठीक है, जो किसी के ऊपर निर्भर नहीं है, यह ये अपना स्वतंत्र अस्तित्व यापन कर सकता है और जीवन के सभी आवश्यक कार्य करने में सक्षम हो, तो वही एक कोशिका है। और अगर हम वायरस की बात करें तो वायरस एक कोशिका नहीं है, क्योंकि वायरस में भी तो आप देखते हैं कि वायरस भी अपना डीएनए, उसके पास आरएनए होता है, तो वो भी ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन तो कर सकता है, वो हमारे सिस्टम को यूज करके जो है कार्य करता है, लेकिन फिर भी हम उसे कोशिका नहीं मानते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। अब हम सेल थियरी की बात करेंगे और सेल थियरी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट, सेल थियरी के बारे में बताने वाले साइंटिस्ट थे दो, स्लाइडन एंड श्वान। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सेल थियरी के बारे में बताया है। और ये कब आए हैं? तो सबसे पहले बात करें स्लाइडन की, तो 1838 में स्लाइडन आए हैं। आपको ध्यान रखना है कि अगर मैं स्लाइडन की बात कर रही हूँ तो स्लाइडन कब आए हैं? स्लाइडन आए हैं 1838 में आए हैं। और श्वान कब आए हैं? तो श्वान आए हैं 1839 में आए। आपको ये बात ध्यान में रखनी है यहाँ पर कि स्लाइडन कब आए हैं? 1838 में आए हैं। श्वान कब आए हैं? 1839 में आए हैं। अब स्लाइडन ने क्या किया और स्लाइडन कहाँ से थे? देखिए ये जो स्लाइडन है ये आपके ब्रिटिश वैज्ञानिक थे और श्वान ये आपके जर्मन वैज्ञानिक थे। तो स्लाइडन की बात करें तो इन्होंने क्या बताया? स्लाइडन ने पादप कोशिकाओं पर अध्ययन किया। स्लाइडन ने अलग-अलग पादप कोशिकाओं पर अध्ययन किया और बताया कि जो पादप होते हैं ये कोशिका से मिलके बने होते हैं, कोशिकाएं मिलकर ऊतक का निर्माण करती है। इसके बारे में बताने वाले वैज्ञानिक थे स्लाइडन। तो देखिए लिखा हुआ है कि पौधे विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं और ये कोशिकाएं किसका निर्माण करती हैं? ऊतक का निर्माण करती है। ये बताने वाले वैज्ञानिक थे स्लाइडन।
इसके बाद में आते हैं श्वान। श्वान, देखिए श्वान ऐसे वैज्ञानिक थे जो कि जूलॉजिस्ट थे, यह प्राणी विज्ञान के ज्ञाता थे, लेकिन इन्होंने पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों के बारे में बताया है। इन्होंने बताया कि पादप कोशिका के ऊपर होती है कोशिका भित्ति और जंतु कोशिका के ऊपर होती है प्लाज्मा झिल्ली। तो इसके बारे में बताने वाले वैज्ञानिक थे आपके श्वान। तो इन्होंने बताया कि यहाँ पर ये श्वान के बारे में लिखा हुआ है, जंतु कोशिकाओं का अध्ययन इन्होंने किया, पादप कोशिका के बारे में भी इन्होंने बताया, और इन्होंने बताया कि बाहर एक पतली कोशिका, पतली झिल्ली होती है जिसे हम कहते हैं जीव द्रव्य झिल्ली, ठीक। और कोशिका भित्ति के बारे में भी कि जो पादप कोशिका है उसके ऊपर कोशिका भित्ति होती है और जंतु कोशिका है तो जंतु कोशिका पे होती है कोशिका झिल्ली। ये दोनों पॉइंट बताने वाले वैज्ञानिक थे श्वान। बताइए यहाँ तक आपको क्लियर है? अब हम आगे चलते हैं। देखिए ये सारी बातें तो इन्होंने बता दी है। इन्होंने ये बता दिया है स्लाइडर ने कि पादप कोशिकाओं से मिलके बने हैं, और इन्होंने ये बताया है कि कोशिकाओं के ऊपर एक कवरिंग होती है जिसे हम कहते हैं प्लाज्मा झिल्ली, और पादप में होती है कोशिका भित्ति। तो इन्होंने यहाँ पर कोशिका का पूरा का पूरा सिद्धांत दिया दोनों ने मिलके, हालांकि दोनों ने अलग-अलग दिया है, लेकिन बाद में कोशिका सिद्धांत को एक कर दिया गया है। एक प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन भी है कि क्या सेल थियरी दोनों ने अलग-अलग दी है या मिलकर दी है, तो आपको ध्यान रखना है कि दोनों वैज्ञानिकों ने सेल थियरी अलग-अलग दी है, लेकिन बाद में जाकर ये इसे एक ही रूप में हम पढ़ते हैं, एक ही फॉर्म में पढ़ते हैं, एक साथ इनको बोल दिया गया है कि एक साथ इन दोनों वैज्ञानिकों के द्वारा प्रतिपादित की गई है, लेकिन शुरुआत में दोनों के द्वारा अलग-अलग दी गई थी। तो इन वैज्ञानिकों के द्वारा सेल थियरी दी गई और सेल थियरी के दो पॉइंट थे। क्या पॉइंट थे वो मैं आपको बताती हूँ। तो सेल थियरी के श्लाइडन और श्वान के दो पॉइंट क्या थे कि सभी जीव कोशिकाओं से मिलके बने हैं, all organism are made up of cell and their product. तो इन, इनका ये कहना था कि सभी जीव, सभी जीव कोशिका से मिलके बने हैं, कोशिका से मिलकर बने हैं, मिलकर बने हैं, बने हैं एवं उनके कोशिकीय उत्पाद, कोशिकीय उत्पाद सेलुलर प्रोडक्ट से भी मिलके बने हैं, कोशिकीय उत्पाद, उत्पाद से भी मिलकर बने हैं, ये इनका कहना था, मिलकर बने हैं।
तो एक लाइन में हम देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यही है कोशिका सिद्धांत की कि सभी जीव कोशिका से मिलके बने हैं और कोशिकीय उत्पाद से मिलके बने हैं। अब ये बात तो आपको समझ में आती है कि सभी जीव किससे मिलके बने हैं, कोशिका से मिलके बने हैं, लेकिन ये उत्पाद क्या है? तो उत्पाद की जब हम बात करते हैं तो उत्पाद यहाँ पे कोशिकीय उत्पाद के बारे में ये बात हो रही है। तो यह कोशिकीय उत्पाद क्या है? ये कोशिकीय उत्पाद है आपके शर्करा, वसा, और इसी के साथ में शर्करा है, वसा है और प्रोटीन है। तो ये कोशिकीय उत्पाद है। और सही बात है कि हमारी जो कोशिकाएं हैं वो इसी से मिलके बनी है। हम किससे मिलके बने हैं? हम कोशिकाओं से मिलके बनी है, बने हैं। और कोशिका किससे मिलके बनी है? प्रोटीन से मिलके बनी है, शर्करा से मिलके बनी है, वसा से मिलके बनी है। तो कोशिका खुद इन तीनों से मिलके बनी है और कोशिका के उत्पाद भी यही है। हम पूरे चैप्टर में यही पढ़ने वाले हैं कि कोशिका क्या बनाती है, उसका अंतर्प्रद्रव्यी जालिका क्या बनाता है, अंतर्प्रद्रव्यी जालिका क्या बनाता है, वसा बनाती है, प्रोटीन बनाती है। उसकी गोल्जी काय क्या बनाती है, शर्करा बनाती है। तो यही उसके उत्पाद है और इसी से मिलके कोशिका बनी होती है। तो ये मुख्य बिंदु था कोशिका सिद्धांत का। लेकिन कोशिका सिद्धांत में ये नहीं बताया गया कि नई कोशिकाओं की उत्पत्ति कैसे होती है। कोशिका सिद्धांत में ये नहीं बताया गया कि नई कोशिकाओं की उत्पत्ति कैसे होती है। तो इसके बारे में बताने वाले वैज्ञानिक थे रुडोल्फ विर्चो। रुडोल्फ विर्चो आते हैं यहाँ पे। रुडोल्फ विर्चो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इन्होंने कहा ओमनी सेलुला ई सेलुला, मतलब कि नई कोशिकाओं की उत्पत्ति पूर्ववर्ती कोशिकाओं से हुई है, पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से, पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से नई कोशिकाओं की उत्पत्ति हुई है। इस बारे में बताने वाले वैज्ञानिक थे रुडोल्फ विर्चो। तो ये था कोशिका विभाजन के बारे में, कोशिका सिद्धांत के बारे में। तो कोशिका सिद्धांत के बारे में सबसे पहले श्लाइडन और श्वान ने बताया है। आपको इसका ईयर याद रखना है कि श्लाइडन और श्वान कब आए थे। श्लाइडन आप देख लीजिए 1830 में आए हैं और श्वान कब आए हैं, 1839 में आए हैं। ये आपको ध्यान रखना है। और श्लाइडन कौन है, ये वनस्पति विज्ञान के ज्ञाता है, और श्वान कौन है, तो श्वान जंतु विज्ञान के ज्ञाता है। इन्होंने सेल थियरी दी है, लेकिन कमी क्या थी, कमी ये थी कि ये नहीं बताया कि उत्पत्ति कैसे होती है। इसके बारे में बताने वाले वैज्ञानिक कौन थे, रुडोल्फ विर्चो, जिन्होंने बताया कि जो नई कोशिकाएं हैं उनकी उत्पत्ति पूर्ववर्ती कोशिकाओं के विभाजन से होती है।
तो चलिए कोशिका सिद्धांत यहाँ पे आपका क्लियर हो गया। अब हम आगे चलेंगे कोशिका के समग्र अवलोकन की तरफ। तो कोशिका को किस तरह से हम देखते हैं, जब भी हमें कोशिका की संरचना को देखनी है तो हम किसका उपयोग कर सकते हैं। जब प्रयोगशाला में हमें कोशिका का अध्ययन करना है तो हम कौन सी कोशिका का उपयोग करते हैं, तो ज्यादातर प्याज का जो छिलका होता है उस छिलके को हम लेते हैं और माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जर्व करते हैं तो हमें कोशिकाएं दिखाई देती हैं। उसी तरह से जंतु कोशिका भी दिखाई देती है। जंतु कोशिका में हम आ, हमारे जो ये जो गाल होता है उसके अंदर की त्वचा को लेकर भी कोशिका का अध्ययन कर सकते हैं। उसी के साथ साथ पादप है तो पादप में जो पराग कण होते हैं, पराग कोश होते हैं, उनके आंतरिक संरचना का अध्ययन करके हम कोशिका को देख सकते हैं। तो प्याज की प्याज की कोशिका जो कि एक प्रारूपिक पादप है जिसकी बाहरी सतह कोशिका भित्ति होती है, उसे ठीक नीचे कोशिका झिल्ली होती है। इसमें केंद्रक होता है और यहाँ पे दो प्रकार की कोशिकाओं के बारे में बताया गया है, प्रोकैरियोटिक कोशिका, यूकैरियोटिक कोशिका। तो अभी हम यहाँ पर देखेंगे प्रोकैरियोटिक कोशिका क्या होती है, यूकैरियोटिक कोशिका क्या होती है। तो कोशिकाएं केंद्रक के आधार पर, न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर, न्यूक्लियर न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर, ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर जब भी हम पढ़ते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो यहाँ पर विभाजन किया गया है वो किस आधार पे किया गया है। तो कोशिका यहाँ पे कोशिका के दो प्रकार हैं, किस आधार पर है, न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर। ठीक, तो न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर कोशिकाएं दो प्रकार की हैं मुख्यतः, प्रोकैरियोटिक कोशिका, प्रोकैरियोटिक कोशिका और दूसरी है यूकैरियोटिक कोशिका। तो यहाँ पर दो प्रकार की कोशिकाएं हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका। प्रोकैरियोटिक कोशिका कौन सी कोशिका है? देखिए ये सबसे प्राक कोशिका है, सबसे आद्य प्रकार की कोशिका है प्रोकैरियोटिक कोशिका। सबसे पहले बनने वाली कोशिका कौन सी है, जो धरती पे सबसे पहले आई है, वो है प्रोकैरियोटिक कोशिका। लेकिन इस प्रोकैरियोटिक कोशिका में केंद्रक केंद्रक अनुपस्थित होता है, केंद्रक अनुपस्थित होता है। हम ये भी कह सकते हैं कि इस प्रोकैरियोटिक कोशिका में जो आनुवांशिक पदार्थ होता है वो नग्न होता है और इसके ऊपर केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती है। आनुवांशिक पदार्थ यहाँ पर नग्न है और इसके ऊपर कोई केंद्रक झिल्ली नहीं है, तो इसे हम कहते हैं प्रोकैरियोटिक कोशिका। और इस प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर कोई कोशिका अंगक नहीं होता, केवल राइबोसोम को छोड़कर। राइबोसोम पाया जाता है लेकिन उसके अलावा कोई कोशिका अंगक प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं होता है। अब इसके बाद में बात करें यूकैरियोटिक कोशिका की, तो यूकैरियोटिक कोशिका वेल डेवलप्ड कोशिका होती है, वेल डेवलप्ड सेल होती है। इसके पास में वेल डेवलप न्यूक्लियस होता है, केंद्रक होता है, केंद्रक झिल्ली होती है और केंद्रक झिल्ली से ये डीएनए कवर अप होता है। जो इसका आनुवांशिक पदार्थ है, यह आनुवांशिक पदार्थ केंद्रक झिल्ली से कवर अप हुआ होता है, इसे घेरा हुआ होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे केंद्रक पाया जाता है और इसी के साथ साथ इसमें कोशिका अंगक भी पाए जाते हैं। सारे कोशिका अंगक एक यूकेरियोटिक कोशिका में पाए जाते हैं। तो ये है प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकेरियोटिक कोशिका। ये न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर है, केंद्रक की व्यवस्था के आधार पर है कि किस प्रकार से केंद्रक यहाँ पे अनुपस्थित है। तो ये प्रोकैरियोटिक है, लेकिन केंद्रक अनुपस्थित है लेकिन डीएनए तो है, और यहाँ पे केंद्रक उपस्थित है और वेरी वेल डेवलप है, तो इसे यूकेरियोटिक कोशिका कहेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अब आकार और आमाप की बात करें तो इसमें आपके एनसीईआरटी में दिया गया डाटा आपको बहुत अच्छे से लर्न करना है। सबसे छोटी कोशिका कौन सी है ये आपको पता है, माइकोप्लाज्मा, ये सबसे छोटी कोशिका है। और सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, शुतुरमुर्ग का अंडा। तो यहाँ पे आपके कुछ डाटा दिए गए हैं, वो आपको लर्न करना है। जैसे कि सबसे छोटी कोशिका है तो इसकी लंबाई है 0.3 माइक्रोमीटर और इसके आकार के बारे में बताया गया है, इसका आकार है 0.1 माइक्रोमीटर। बैक्टीरिया की बात करें तो 3 से 5 माइक्रोमीटर। मनुष्य की आरबीसी की बात करें तो 7.0 माइक्रोमीटर। तंत्रिका कोशिका की बात करें तो ये सबसे लंबी कोशिका होती है और उसी प्रकार से पादप कोशिकाओं में सबसे लंबी कोशिका होती है कॉटन का फाइबर, जिसे हम रेमी फाइबर भी कहते हैं, तो वो सबसे लंबी कोशिका होती है। जंतुओं में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है, तो जंतुओं में सबसे लंबी कोशिका है तंत्रिका कोशिका। शेप की बात करें तो कोशिकाओं का रूप उनके कार्य के अनुसार भिन्न होता है। मैंने आपको अभी अभी बताया, जिस तरह के का कार्य होगा संरचना वैसी ही हो जाती है। अगर अवशोषण का कार्य है तो कोशिकाओं की संरचना कैसी हो गई, घनाकार हो गई, स्तंभाकार हो गई। अगर छानने का काम है, मान लीजिए फिल्टरेशन का काम है, तो कोशिका कैसी हो गई, चपटी हो गई है। ठीक उसी प्रकार से अगर गमन करने का काम है तो फिर कोशिका कैसी हो गई, स्पून शेप हो गई, जैसे कि स्पर्म कोशिका को आपने देखा है। उसी तरह से अगर गैसेस एक्सचेंज का काम है, ट्रांसपोर्टेशन का काम है, तो आप आरबीसी को देखते हो, आरबीसी कैसी है, कॉन्केव जैसी है, मतलब इस तरीके से बाई कॉन्केव है। तो जैसा इनका कार्य होता है वैसी इनकी संरचना हो जाती है और हमारे शरीर में अलग-अलग प्रकार की कोशिकाएं देखने को आपको मिलती है। तंत्रिका कोशिका है तो तंत्रिका कोशिका की अलग संरचना है, अंड कोशिका है उसकी अलग संरचना है, शुक्राणु कोशिका है उसकी अलग संरचना है। हमारी जो ऊतक है, अलग-अलग ऊतक जो जिनसे मिलकर हम बने हैं, तो उनकी भी अलग-अलग संरचना है। इस प्रकार से अलग-अलग कार्य होने की वजह से उनकी अलग-अलग संरचना हो जाती है। तो अलग-अलग शेप के आपको मिलेंगी कोशिकाएं, बिंबाकार, बहुभुजीयकार, धागे की जैसी, घनाभ, अलग अलग का जो है शेप की मिलने वाली हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पे डायग्राम में एनसीईआरटी का डायग्राम है, आपको बताया हुआ है कि किस तरह से different different kind of cells मिलती हैं। ये देखिए तंत्रिका कोशिका के बारे में बताया गया है, यहाँ पर आरबीसी के बारे में बताया गया है। आप देख रहे हो कि ये इस तरीके से बाई कॉन्केव है आरबीसी। यहाँ पे आप देखिए जिसका कोई डेफिनेट शेप एंड साइज नहीं है, इसका कोई निश्चित आकार एवं आकृति नहीं है, तो ये अमीबाकार है। इसमें आप देखिए ये खंबे के जैसी लंबी लंबी सी है, तो ये स्तंभाकार है। यहाँ पे आप देख रहे हो ये पैरेन्काइमा सेल्स हैं, पैरेन ये ये आपके जो है ये मीजोफिल सेल्स हैं, ठीक है, ये मीजोफिल सेल्स हैं जिसे हम पर्ण मध्योतक कोशिकाएं कहते हैं। ये आप देख रहे हो ये आपकी सीव सेल्स हैं। तो इस तरह से जैसा इनका कार्य है वैसी इनकी संरचना हो गई है।